स्वागत है आपका प्रकाश कंपटीशन क्लासेस में। और आज का हमारा टॉपिक है मापन। मापन हमसे कहाँ कहाँ पूछा जाता है सुपर टेट के एग्ज़ाम में और बीएड डीएलएड के सिलेबस में है हमारा मापन। तो मापन होता क्या है? देखिए साथियों, हमने भौतिक विज्ञान में आपको बताया था कि मापन क्या होता है। सेम वही चीज़ यहाँ पर है हमारी कि मापन क्या है। अब मापन में हम देखते हैं जैसे कि किसी व्यक्ति की लंबाई हमें माप करनी है, लंबाई कितनी है उसकी, ठीक है, व्यक्ति का वजन कितना है, कोई कमरा है, कमरे की लंबाई कितनी है, कमरे की चौड़ाई कितनी है, ये हमारा बोर्ड लगा हुआ है, बोर्ड की लंबाई कितनी है और इसकी चौड़ाई कितनी है। तो हमें हमेशा जो कितने का जो उत्तर मिलता है वह हमारा मापन है। कुछ समझ में आ रहा होगा? यानी कि हमने कहा कोई वस्तु इसकी लंबाई कितनी है, या हम कपड़ा बाज़ार में ख़रीदने गए तो कपड़ा हमें कितने मीटर ख़रीदना है, इसका मतलब उसकी माप की जाएगी। ठीक है, अब होता क्या है, इसमें एक परिभाषा है स्टीवेंसन की। ठीक है, किसकी है? एस स्टीवेंस, एस स्टीवेंस। परिभाषा क्या है कि स्वीकृत नियमों के अनुसार, स्वीकृत नियमों के अनुसार या हम कहें मानक जो हमारे नियम हैं उन मानक नियमों के अनुसार, ठीक है, अंक प्रदान करने की क्रिया मापन कहलाती है। स्वीकृत, सॉरी, स्वीकृत नियमों के अनुसार, नियमों के अनुसार अंक प्रदान प्रदान करने की प्रक्रिया। बहुत अच्छी परिभाषा है स्टीवेंस की। ये परिभाषा पूछ ली जाती है कि स्टीवेंस ने परिभाषा कौन सी दी है, या परिभाषा दी हुई होती है, नीचे नाम लिखे हुए होते हैं तो आपको बताना होता है। तो स्वीकृत नियमों के अनुसार अंक प्रदान करने की प्रक्रिया मापन है। ठीक है, अब स्वीकृत नियम कैसे, जैसे मान लीजिएगा हम कहीं दुकान पे जा रहे हैं तो उस व्यक्ति का अगर हम चीनी ला रहे हैं, मान लीजिए हम दुकान से चीनी लेने गए और हमने कहा पाँच किलो चीनी दे दो। अब जो पाँच किलो का बाट होगा उसका, क्या अगर पाँच किलो के स्थान पे चार किलो का बाट है तो हम चीनी ले लेंगे? नहीं लेंगे। क्यों? क्योंकि ये पाँच किलो का बाट जो है माप से बना हुआ है कि उसका इसकी माप निश्चित है, ये पाँच किलो ही होगी, चाहे हम घर पे आके तोल लें वो चीनी, चाहे दूसरी जगह उसका मापन करवाएं, लेकिन वजन कितना होगा, पाँच किलो ही होगा। ऐसे ही मान लीजिएगा हम कपड़ा खरीदने जाते हैं तो कपड़ा अगर उसका मीटर छोटा है हम कपड़ा ले लेंगे, नहीं लेंगे, हैं। तो क्या है, वो भी एक निश्चित और स्वीकृत नियमों के अनुसार है। निश्चित और स्वीकृत नियम आपकी समझ में आ गया होगा कि स्वीकृत नियम क्या होते हैं, निश्चित नियम क्या होते हैं। तो निश्चित और स्वीकृत नियम यानी कि हर जगह एक जैसे होते हैं, सर्वमान्य होते हैं, ठीक है। जैसे अगर एक किलोग्राम का बाट है तो एक किलोग्राम का ही है, चाहे उसे घर पे हम एक किलोग्राम चीनी को तोल लें, चाहे दूसरी जगह। वैसे ही कपड़ा अगर एक मीटर कपड़ा लाए हैं तो हम कहीं भी देखेंगे तो एक मीटर होता है। आपने पढ़े होंगे बहुत सारे, जैसे लंबाई का मात्रक आपने पढ़ा होगा, क्या होता है, मीटर होता है, है ना। द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम, भौतिक विज्ञान में तो वही सारी चीज़ें हमारी मापन में यहाँ पर हैं, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, मापन के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है, ठीक है। मापन के मापन के हम लिखेंगे अंग, या किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है मापन के अंग, ठीक है। कौन कौन होता है, पहला होता है मापनकर्ता। मापनकर्ता कौन होता है, जो कि किसी चीज़ का मापन करता है उसे हम मापनकर्ता बोलते हैं, ठीक है। जैसे इस कमरे की लंबाई हमें किसी व्यक्ति से माप करवानी है कि इस कमरे की लंबाई कितनी है, तो जो इससे मापेगा, इसकी नाप लेगा, वो हमारा होगा मापनकर्ता। दूसरा होता है उपकरण। दूसरा क्या होता है, उपकरण। उपकरण का मतलब है जैसे भैया हमें अगर इसकी लंबाई की माप करवानी है तो मीटर का प्रयोग करेंगे, ठीक है। हमें किसी व्यक्ति का वजन करवाना है तो हम किलोग्राम का प्रयोग करेंगे, ठीक है। इसी प्रकार से हम जिस चीज़ की माप करवाएंगे जैसी वैसी ही उपकरण का हम प्रयोग करेंगे। तीसरी चीज़ होती है मापन के चर। मापन के चर। अब चर क्या होते हैं, चर वेरिएबल्स। आपने अचर पढ़े होंगे, अचर क्या होते हैं, चर और अचर, क्यों भाई, अचर, अचर आपने पढ़े होंगे, हैं, जैसे एक दो तीन चार, ये क्या है हमारे, ये अचर हैं। हम चाहे यहाँ चले जाएं, चाहे दिल्ली चले जाएं, चाहे मुंबई चले जाएं, दो दो ही रहेगा, दो का मान दो ही रहेगा, हैं। दो में जब हम तीन जोड़ेंगे तो पाँच ही होगा, हम कहीं पर भी जोड़ेंगे या दो में पाँच जोड़ेंगे तो हमारा सात होगा। ये अचर है, बदल नहीं सकते। ये सब हमारे क्या हैं, अचर। अचर क्या होते हैं, जो कि आवश्यकता अनुसार या परिस्थिति के अनुसार या समय के अनुसार बदलते रहते हैं, वो हमारे चर कहलाते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिएगा, हैं, हमारा वजन पचास किलोग्राम है, दूसरे व्यक्ति का वजन साठ किलोग्राम है, तो अगर ये बदलता रहता है, या बालक की लंबाई पहले कितनी थी, बालक की लंबाई पहले मान लीजिएगा पाँच फीट थी, फिर छः फीट हो गई, है ना, इसके बीच में साढ़े पाँच फीट हो गई, तो ये लगातार जो चीज़ बदलती रहती है वो चर कहलाती है। क्लियर हो गया होगा चर क्या होते हैं। तो मापन के चर आपने देखा होगा, मापन के चर। अब चर दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, मापन के चर, और चर होते हैं दो प्रकार के, कौन-कौन से? एक गुणात्मक और एक परिमाणात्मक। परिमाणात्मक, ठीक है, एक गुणात्मक होते हैं और एक परिमाणात्मक होते हैं, जिनमें शब्दों का प्रयोग किया जाता है। सीधी सी बात है, बहुत आसान है समझने के लिए। शब्दों का प्रयोग किया जाता है वह गुणात्मक होता है, और जिसमें अंकों का प्रयोग किया जाता है वह हमारा परिमाणात्मक होता है, ठीक है। जैसे मान लीजिएगा अभी हमने बताया था कि कहीं पाँच किलो चीनी लेना है या दो मीटर कपड़ा लेना है, तो ये हमारा अंक प्रदान हो रहे हैं यहाँ पर, या अंक आ रहे हैं, तो ये हमारा कैसे चर हैं, परिमाणात्मक चर हैं। अब यहाँ पर अगर कहीं शब्द है, जैसे मान लीजिएगा किसी व्यक्ति की बुद्धिलब्धि कितनी है या उसकी बुद्धि कितनी है, ठीक है, तो इसका अगर मापन किया जाता है तो वो हमारे गुणात्मक में आता है। इसी को हम कहते हैं मानसिक मापन। इसी को क्या कहते हैं? मानसिक मापन, ठीक है। और इसे हम परिमाणात्मक या अंकात्मक मापन कहते हैं, अंकात्मक मापन कहते हैं। बात आई समझ में? अंकात्मक मापन यानी कि कोई पाँच किलोग्राम चीनी, दो मीटर कपड़ा, ये सब हमारे क्या हैं? अंकात्मक। या इसी को हम कहते हैं भौतिक मापन। इसी को हम क्या कहते हैं? भौतिक मापन। सब इसी के नाम हैं, चाहे हम अंकात्मक मापन कह लें, भौतिक मापन कह लें या परिमाणात्मक मापन कह लें। जो हमारा गुणात्मक है वो हमारा मानसिक मापन होता है। मानसिक मापन जैसे बुद्धिलब्धि है हमारी, यहाँ पर क्या आएगी? उपलब्धि है, उपलब्धि, ठीक है, बुद्धि है, ठीक है। जैसे हम एक उदाहरण देके आपको बताते हैं कि हमने कहा कि इस व्यक्ति का वजन पैंसठ किलोग्राम है। आप तुरंत समझ गए होंगे पैंसठ किलोग्राम का मतलब क्या होता है, या इस व्यक्ति का वजन पैंसठ किलोग्राम है तो पैंसठ किलोग्राम वजन कितना होगा ये आप समझ गए होंगे। लेकिन हम कहें कि इस व्यक्ति ने एक परीक्षा में पैंसठ अंक प्राप्त किए हैं, तो अब इसका मतलब समझना मुश्किल है, ठीक है। कैसे पैंसठ अंक प्राप्त किए, या तो इसकी हम दूसरे व्यक्ति के साथ तुलना करें कि अन्य व्यक्तियों के मार्क्स कितने आए या नंबर कितने आए। अगर किसी के साठ आए हैं, ठीक है, किसी के बासठ आए हैं, किसी के पचपन आए हैं, तो हम क्या कहेंगे कि इस व्यक्ति के नंबर सबसे ज़्यादा आए। या फिर हमें इनका पूर्णांक पता होना चाहिए। जबकि भौतिक मापन में क्या होता है, एक निश्चित शून्य बिंदु होता है जिससे कि हम तुरंत पता कर लेते हैं कि पैंसठ किलोग्राम अगर वजन है तो वो वजन कितना है। ये क्लियर हो गई हमारी। ये हैं हमारे गुणात्मक और ये परिमाणात्मक या अंकात्मक या भौतिक, इसे हम मानसिक मापन कहते हैं। तो मापन में इतनी बात क्लियर हो गई होगी, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आगे बढ़ते हैं।
हाँ जी, अब इसके बाद में आते हैं मापन के स्तर। मापन के स्तर बहुत इंपॉर्टेंट है, एक प्रश्न जरूर आता है, मापन के स्तर या पैमाने, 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 स्केल्स ऑफ Measurement या लेवल्स ऑफ Measurement. ठीक है, अब मापन के पैमाने क्या होते हैं, ठीक है, कौन-कौन से होते हैं मापन के पैमाने, देख लीजिएगा। मापन के चार स्तर हैं या चार पैमाने हैं। उसमें हमारा पहला है नामित स्तर। नामित स्तर, नामिक नामित स्तर कहते हैं या शाब्दिक स्तर कहते हैं। इसी का दूसरा नाम है शाब्दिक स्तर। ठीक है, इंग्लिश में हम कहते हैं नॉमिनल स्केल, नॉमिनल स्केल। ठीक है, दूसरा हमारा होता है क्रमित स्तर। दूसरा क्या है? क्रमित स्तर। ठीक है, इसे ordinal, ordinal scale, ordinal scale. तीसरा है हमारा अंतराल स्तर, अंतराल स्तर यानी कि इंटरवल, इंटरवल स्केल। ठीक है, और लास्ट हमारा है अनुपात स्तर, अनुपात स्तर, ठीक है, या रेशियो स्केल। ठीक है, अब देखो क्या होता है, इसे समझ लीजिएगा। नामित स्तर क्या होता है हमारा, किसी गुण या विशेषता के आधार पर हम किसी व्यक्ति या वस्तु को कोई नाम दे देते हैं। क्या देते हैं? कोई नाम दे देते हैं, उसे कोड दे देते हैं, संकेत दे देते हैं, संकेत दे देते हैं, कोई चिन्ह दे देते हैं। तो इस प्रकार का हमारा स्तर जो है या इस प्रकार का पैमाना हमारा कहलाता है नामित स्तर या शाब्दिक स्तर। ठीक है, ये मापन का सबसे निम्न स्तर का पैमाना है। कैसा है? निम्न स्तर का पैमाना है। ये कौन से स्तर का? निम्न स्तर का, सबसे छोटे स्तर का पैमाना है। इसमें हमने व्यक्ति की विशेषता देखी और उसे कोई नाम दे दिया, या कोई वस्तु है उसे हमने कोई संकेत दे दिया, कोई कोड दे दिया। ठीक है, हमारे जैसे, उम, अ, पोस्ट ऑफिस के पिन कोड नंबर हैं, कोई मोबाइल नंबर है, या किसी का हम पिन डाल लेते हैं, हमारा जैसा स्वभाव होता है उस हिसाब का हम अपना पिन डाल लेते हैं, है ना। सीक्रेट पिन जैसे मोबाइल में डालते हैं या पासवर्ड वगैरह यूज करते हैं, वो सब हमारे इसी से संबंधित होते हैं। ये हमारा मापन का सबसे निम्न स्तर है, शाब्दिक स्तर। अब हम बात आती है दूसरे की, यानी कि क्रमित स्तर क्या होता है। जो हमारा क्रमित स्तर है या ऑर्डिनल स्केल है, ये हमारा होता है कि हम इन्हीं वस्तुओं को, ठीक है, या किसी समूह को हम आरोही या अवरोही क्रम में लिख लेते हैं, एक क्रम बना लेते हैं। क्रमित स्तर का मतलब है एक क्रम बना लेते हैं, आरोही या अवरोही स्तर। अवरोह, आरोही या अवरोही हम एक क्रम बना के फिर इसे रैंक दे देते हैं। क्या दे देते हैं? रैंक दे देते हैं। ठीक, अगर हमने रैंक प्रदान कर दी तो ये हमारा क्रमित स्तर है। जैसे मान लीजिएगा हम किसी कंपटीशन में बैठते हैं और कंपटीशन में हमारे नंबर आते हैं, मान लीजिएगा किसी के नंबर आए हैं, सौ नंबर का पेपर है, किसी के नंबर आए हैं अट्ठानवे, सत्तानवे, पचानवे, चौरानवे, है ना, नब्बे। अगर ये नंबर आए तो हम क्या करते हैं, इन्हें रैंक दे देते हैं। इसकी रैंक फर्स्ट है, इसकी सेकंड है, इसकी थर्ड है, इसकी फोर्थ है, इसकी फिफ्थ है। तो इस हिसाब का हमारा जो स्केल होता है या पैमाना होता है उसे हम कहते हैं क्रमित स्तर। तो पहला नामित स्तर, दूसरा क्रमित स्तर, अब तीसरा है हमारा अंतराल स्तर। ये क्या होता है, इसमें हम कोई बराबर बराबर अंतराल में समूह को बांट लेते हैं। जैसे मान लीजिएगा थर्मामीटर वगैरह होता है, इसका बहुत उदाहरण है थर्मामीटर। जैसे उसमें बना होता है 98 से लेकर और 108 तक। तो इसमें क्या होता है, जितना अंतर अट्ठानवे से निन्यानवे के बीच है उतना ही अंतर निन्यानवे से 100 के बीच होगा और उतना ही अंतर 105 से 106 के बीच होगा। यानी कि ये जो अंतर है ये बराबर होता है। जैसे हम बहुत से उसमें वर्ग अंतराल या समांतर माध्य वगैरह में हम वर्ग अंतराल पढ़ते हैं, सी आई पढ़ते हैं, क्लास इंटरवल पढ़ते हैं, तो उसमें क्या करते हैं, जैसे हमने ले लिया 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50। तो इस हिसाब का जो भी हमारा अंतराल होता है वो अंतराल हमेशा बराबर होता है। जितना अंतर यहाँ इन दोनों के बीच होगा उतना ही अंतर इन दोनों के बीच होगा। तो इस प्रकार का हमारा स्केल अंतराल स्तर कहलाता है या इंटरवल स्केल कहलाता है। ठीक है, अब हमारा क्या होता है, लास्ट और सबसे अच्छा या सबसे उच्च स्तर का जो हमारा स्केल माना जाता है वो रेशियो माना जाता है, जिसे हम अनुपात स्तर कहते हैं। इसमें क्या है, <clears throat> दो, पहला इसका जो सबसे मुख्य विशेषता है, मुख्य विशेषता वो ये है कि इसमें एक निरपेक्ष शून्य बिंदु होता है। क्या होता है? निरपेक्ष, निरपेक्ष शून्य बिंदु। इसमें एक निरपेक्ष शून्य बिंदु होता है, जीरो पॉइंट होता है। ठीक है, जैसे कि अभी हम बात कर रहे थे, जैसे पैंसठ किलोग्राम है कोई चीज़, तो हम तुरंत शून्य से पता कर लगाते हैं कि शून्य से कितनी ऊपर है ये चीज़। ठीक है, किसी की लंबाई अगर पाँच फीट है तो हम तुरंत पता लगा लेते हैं कि जीरो से कितनी ऊपर है। ठीक है, और इसमें दो चीज़ों में हम अनुपात ज्ञात कर लेते हैं। मान लीजिएगा किसी का वजन अगर चालीस किलोग्राम है, ठीक है, और एक का वजन साठ किलोग्राम है, एक का वजन चालीस किलोग्राम है, तो हम कहते हैं इन दोनों में क्या अनुपात है, तो हम तुरंत बता देते हैं तीन अनुपात दो है। ठीक है, तो इस हिसाब का हमारा स्केल अनुपात स्तर कहलाता है या रेशियो स्केल कहलाता है। ये सबसे अच्छा स्तर माना जाता है या उच्च श्रेणी का स्तर माना जाता है। तो आप समझ गए होंगे चारों। सबसे पहला नामित स्तर, यानी कि सबसे निम्न स्तर है, ये मापन का सबसे निम्न स्तर है और इसमें संकेत, कोड या चिन्ह प्रदान कर दिए जाते हैं। दूसरा क्रमित स्तर है, ये इससे अच्छा स्तर माना जाता है। इसमें हम किसी समूह को या वस्तुओं को आरोही या अवरोही क्रम में लिखकर और रैंक प्रदान कर देते हैं। ये हमारा अंतराल स्तर है, इसमें प्रत्येक अंक के बीच या समूह के बीच जो हम अंतर बनाते हैं वो हमेशा बराबर रहता है, ठीक है ना। फिर अनुपात स्तर में क्या करते हैं, इसमें एक निरपेक्ष शून्य बिंदु होता है। एक उदाहरण के माध्यम से ये सारे हम क्लियर करना चाहेंगे। जैसे कि मान लीजिएगा किसी व्यक्ति का वजन, ठीक है, पैंसठ किलोग्राम है, ठीक है, ये हमने किसी व्यक्ति का वजन पैंसठ किलोग्राम है तो दूसरे व्यक्ति का वजन सत्तर किलोग्राम है, तो ये व्यक्तियों के नाम है और उनके अलग-अलग वजन है। अब इन्हीं वजन को हम, इन्हीं वेट को हम एक क्रम से लिख लेते हैं कि भाई दस व्यक्तियों का, दस व्यक्तियों का वेट है तो उसे हम क्रम से लिख लेते हैं। जैसे एक का चालीस है, किसी का पैंतालीस है, किसी का पचास है, किसी का बावन है, तो ये हमारा दूसरा बन जाता है। फिर हम क्या कर लेते हैं, अगर हम ये एक निश्चित बना लेते हैं, इसमें हमारा कोई निश्चित अंतर नहीं था, अगर हम निश्चित अंतर पे बना लेते हैं कि 40 से 50 के बीच कितने हैं, 50 से 60 के बीच कितने हैं, 60 से 70 के बीच कितने हैं, तो हमारा ये अंतराल स्तर होता है। फिर हम अगर दो लोगों के बीच में तुलना कर लेते हैं कि इसका वजन इससे कितना ज़्यादा है या अनुपात कितना है, तो हमारा अनुपात स्तर होता है। ठीक है, ये हमारा था आज का टॉपिक मापन। आप लोग इसे पढ़िएगा, याद कीजिएगा और हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।